पांडे बेचन सर्मा उग्र का जीवन परिचे पूरा नाम पांडे बेचन सर्मा उग्र जर्म 1900, जर्म भूमी मिर्जापुर उत्तर प्रदेश मृतो 1966, मृतो अस्थान दिल्ली, कर्म भूमी भारत, नागरिक्ता भारती मुख्य रचनाएं, दिल्ली का दलाल, चंद हसीनों की खतूत, सन की अमीर, चिनगारिया, पंजाब की महारानी, जब सारा आलम सोता है, आद बिद्याले, चर्च मिशन स्कूल चुनार, सेंटरल हिंदू स्कूल वारानसी बिसेश योगदान, समरिद भासा के धनी उग्र जी ने अरसा पहले कहानी को एक नई सैली दी थी, जिसे आदर पूर्वक उग्र सैली कहा जाता है अन्यजानकारी, पांडे बेचन सर्मा ने अपनी रचनाओं में समाज के उस वर्ग को अपने साहित का बिसे बनाया, जिसे दलित या पतित वर्ग कहते हैं और उसको दर्साने में उन्होंने किसी प्रकार के सील या अभिजात का परिशे नहीं दिया पांडे बेचन सर्मा उग्र हिंदी की पुरानी पीड़ी के बिसिष्ट लेखक और प्रमुक सैली कार थे आलोजकों का मत है ती कथा कहने की बिद सैलियों और रूपों में अकेले उग्र ने जितनी विभिन और विवादास्पत मनोरंजक और उत्तेजना पूर्ण रचनायें दी थी वे साहित के इस अंग को शंपूर बनाने में समर्थ हैं समरिद भासा के धनी उग्र ने अर्सा पहले कहानी को एक नई सैली दी थी जिसे आदर पूर्वक उग्र सैली कहा जाता है पांडे बेचन सर्मा उग्र की कितनी ही रचनायें बिठिस सरकार द्वारा जक्त की गई थी जन्म तथा सिच्छा पांडे बेचन सर्मा उग्र का जन्म सन 1900 में उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के चुनार नामक कस्बे में हुआ था इनके पिता की मौत इनकी बाल्ले आवस्था में ही हो गए थी अता है इनकी पढ़ाई अधिक नहीं हो पाई प्रारंभिक सिच्छा इन्होंने चुनार के चर्च मिशन स्कूल और वारांडसी के सेंटर पब्लिक स्कूल में प्राप्त की थी छोटी उम्र में ही इन्होंने रामलेला मंडलियों के साथ देश के अनेक भागों की यात्रा की जिससे जीवन की वास्तिविक पारसाला में ही इनको असली सिच्छा प्राप्त हुई इस यात्रा में ही इन्होंने जीवन को निकट से देखा परखा और विविद अनभव हासिल किये पांडे बेचन सर्मा सुभाव से अलमस्त और मनमौजी थे पत्रकार जीवन सन 1922 से पांडे बेचन सर्मा उग्र आज दैनिक में लिखने लगे जिससे इनके पत्रकार जीवन का प्रारंब हुआ ये मुंबई के सिनेमा जगत में भी काफी दिनों तक रहे ये प्रेम चंद यूग के सबसे बदनाम उपन्यासकार हुए इन्हें इन्हों ने अपने उपन्यासों में समाज की बुराईयों को उसकी नंगी सच्चाई को बिना लाग लपट के बड़े साहस के साथ किन्तु सपाट बयान बाजी से प्रस्तुत किया उग्र सैली बेंजनाओं लच्छनाओं और बक्प्रोतियों से समरिद भासा के धनी उग्र ने अर्षा पाले कहानी को एक नई सैली दी थी जिसे आदर पूर्वक उग्र सैली कहा जाता है